हेलो फ्रेंट तो आज की वीडियो में मैं आपके लेकर आया हूँ बहुत ही कमाल की गर्मा गरम टेक निउस तो आप आज इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहे हैं वीडियो में अगे बंड़े पहले फटाफट वीडियो को लाइक करते हुए अगर आप हमारे इस च 25 जून को यह यहां पर ऑफिसली लॉंच हो जाएगा अगर बात करें इसमें तो यहां पर आपको दो वेरियंट देखने को मिलेंगे पहला होगा यहां पर रियल्मी एक्सटू का और आपको यहां पर मिलेगा रियल्मी एक्सट्री सूपर जूम तो बाकि दूस्तों यह कॉमेंट करकर बता सकते हूं अगला अपडेट यहां पर निकल कर आता है दोस्तों सैमसाइंग गैलेक्सी एट्वेंटीवन एसको लेकर फाइनली बहुत सारे रियूमर के बाद यह अफिसली इंडिया में लॉंच हो चुका है अगर बात करें दोस्तों यहां पर इसके कु आपको इसमें प्रोसेसर दिया गया है यह आपको दो वेरियंट में मिलेंगे फोर जी बी रैम शिक्टी फोर जी वाला इस्टोरेज जो वेरियंट है उसकी प्राइज है दोस्तों यहां पर इसके लिए पेक करना होगा तो अगर आप सब इंट्रेस्टेड हो यहां पर अगला अपडेट यहां पर निकल कर आता है दोस्तों सूरिय ग्रहण को लेकर आप सबको पता है 21 जून को यहां पर सूरिय ग्रहण लगने बाला है जो की बिल्कुल यहां पर लगेगा बिल्कुल आपको सं जो है वो रिंग के आकार का आपको दिखाई देगा वही यहां पर दोस्तो मैं आपको बता दूँ अगर आप इसकी live streaming देखना चाहते हो तो आप YouTube पर जाकर time and date और slow जैसे चैनल पर आप बहुत ही असानी से इसकी live streaming वहां से देख सकते हो तो अगर आप सब को यहां पर interest है इसको देखने में तो आप YouTube पर जाकर यहां से बहुत ही असानी से आप इसको देख सकते हो अगला update यहां पर निकल कर आता है दोस्तो ओपो की तरफ से ओपो ने दोस्तो यहां पर इंडिया में launch कर दिया है अपने यहां पर OPPO Find X2 और OPPO Find X2 Pro को अगर बात करें यहां पर इसके कुछ details के बारे में तो इसमें यहां पर आपको मिलता है 6.57 आपको एक OLED वाला display देखने को मिलेगा जो की आता है दोस्तों यहां पर 120 Hz का आपको इसमें display rate दिया गया है अगर बात करें यहां पर तो आपको दोनों ही phone में rear में triple rear camera दिया गया है जो primary camera है वो है दोस्तों यहां पर 48 megapixel का front में आपको यहां पर 32 megapixel का punch hole वाला camera दिया गया पर आपको मिलती है 65 watt का super woke charging support यानि आप यहां पर इसको लगवा 40 minute के आसपास आप इसको completely charge कर सकते हो 100% बाकि दोस्तों यहां पर ओपो ने इसकी pricing के बारे में कुछ भी अभी नहीं कहा है तो देते हैं दोस्तों यहां पर इसकी क्या pricing निकल कर आती है पर phone दोस्तों बहुत ही कमाल का है अगर pricing भी इसकी कमाल की हो जाए तो फिर क्या बात तो अगर आप सब दोस्तों यहां पर इंट्रेस्टेट हो तो वेट करिए थोड़ा सा बहुत ही कमाल का phone है और अगर आप सब excited हो तो आप मुझे नीचे comment करकर बता सकते हो अगला update यहां पर निकल कर आता है जहां पर दोस्तों सिर्फ अभी live photos ही यहां पर इसकी leak होके निकल कर आई है बहुत सारी कुछ और details यहां पर नहीं आई है तो देखते हैं दोस्तों यहां पर आपको galaxy watch 3 में क्या क्या आपको features देखने को मिलता है तो आप सब excited हो अगर यहां पर galaxy watch 3 को लेका तो आप मुझे special edition देखने को मिल सकता है जो कि होगा दोस्तों यहां पर एक radical special edition यह obviously teased हो चुका है company के दवारा हाला कि पोस्ट के थ्रू किया गया था फिर उस पोस्ट को दोस्तों अभी delete कर दिया गया है तो बाकि और कोई details यहां पर इसको लेकर नहीं निकल करा दिये कि यह जो special edition होगा वह किस तरीके का होगा कैसा होगा बहुत सारी अभी question mark है यहां पर इस radical edition में तो देखते हैं यहां पर जब यह launch होता है अगला update यहां पर निकल कर आता है दोस्तों Redmi के तरब से Redmi K40 को देखा गया है दोस्तों यहां पर एक certification site पर जहांसे दोस्तों कुछ details leak हो के निकल कर यह जो की है दोस्तों यहां पर इसमें आपको दिया जा सकता है 33W का fast charging support और कोई details वहां से नहीं लिखोगे निकल कर आई है तो देखें दोस्तों जब यह Redmi K40 launch होता है क्या specs क्या price क्या feature इसके यहां पर निकल कर आते हैं तो अगर आप सब excited हो यहां पर K40 को लेकर तो आप म नया टैब देखने को मिल सकता है जो की होगा दोस्तों यहां पर Google Meet टैब जिसकी मदद से दोस्तों बहुत ही असानी से हम अपने यहां पर वीडियो कांफरेंसिंग वगेरा कर सकते हैं यानि यहां पर अपने official काम work from home के थूरू कर सकते हैं तो बहुत ज्यादा कमाल का यहा Google कुछ भी नहीं कहा है तो देखते हैं यह कब तक यहां पर हम सबको नया टैब Gmail में देखने को मिलता है अगला डेट यहां पर निकल कर आता है दोस्तों IQ 3 प्रोक लेकर जिहां दोस्तों यहां पर इसकी कुछ details लीक होके निकल कर आ रही है जहां यह कहा जा रहा है कि इसमे Snapdragon 865 Plus वाला processor आपको इसमें देखने को मिल सकता है वहीं जो IQ 3 है उसमें आपको Snapdragon 865 वाला processor ओलेडी दिया गया है और यहां पर दोस्तों इसमें आपको बैटरी देखने को मिल सकती है 4500 कि आपको इसमें बैटरी दी जा सकती है और यहां पर सबसे बड़ी बात इसकी pricing details भी य निकल कर आई है देखते हैं यहां पर कब iqoo 3 pro लाँच होता है तो अगर आप सब एक्साइटेड हो इस pro को लेकर तो आप मुझे नीचे कमेंट करकर बता सकते हो अगला पडेट यहां पर निकल कर आता है दोस्तों एक बजट 5G फोन को लेकर जी यहां दोस्तों यहां पर एक फोन निकल कर आ रहा है जिसमें आपको मैं बता दू कि snapdragon 690 जी वाला आपको उसमें प्रोसेसर देखने को मिल सकता है वो दोस्तों यहां पर एक 5G फोन होगा यानि यह जो फोन होने वाला है वो एक बजट फोन होगा और यहां पर सबसे बड़ी बात कि आपको snapdragon 6 series में आपको 5G यहां पर दिया जाएगा पहला स्मार्टफोन होगा अभी यह दोस्तों किस कंपनी के तरफ से लॉंच किया जाएगा इसके बारे में कोई डिटेल्स नहीं है तो देखते हैं दोस्तों यहां पर यह कब तक बजट 5G फोन तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप हमारी सेनल पर नहीं आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बूलिएगा मिलते हैं आप से इकली वीडियो में कुछ ऐसी कमाल की टेक निउस के साथ तब तक के लिए इतना ही जैहिन वंदे कर दो कर दो कर दो कर दो कि डिएमा तरम